Hello friends, welcome to my gardening channel. आज हम बात करेंगे beautiful winter winter flowering plant begonia के बारे में कि इसको कटिंग से किस तरीके से ग्रो कर सकते हैं। ये मेरा लास्ट ईयर का बचाया हुआ begonia का प्लांट है। इसमें से मैं ऑलरेडी आठ दस प्लांट्स रेडी कर चुकी हूँ। कोई एक हेल्दी सी कटिंग हम इसमें से ले लेंगे, जो कि अच्छी हेल्दी कटिंग हो, किसी तरीके का फंगस उसमें ना लगा हुआ हो, और उसको कट कर लेंगे। एक प्लास्टिक का कंटेनर, कोई भी कंटेनर कटिंग लगाने के लिए इस तरीके का हम ले सकते हैं। बस इसमें ध्यान रखना है कि इसमें बैक साइड में बॉटम में होल होने चाहिए थ्री टू फोर, और इस तरीके से उसमें बजरी रखेंगे। फिर मट्टी का प्रोपोर्शन हम इस तरीके से लेंगे, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। थर्टी परसेंट इसमें हम गार्डन सॉइल लेंगे, थर्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट और एनी कंपोस्ट, थर्टी परसेंट इसमें हम सैंड लेंगे या फिर कोकोपीट भी आप ऐड कर सकते हैं। और फंगीसाइड इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे जिससे कि कटिंग को फंगस ना लगे। आप एलोवेरा जेल में भी इसको कटिंग को डिप कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे डायरेक्ट लगा के दिखा रही हूँ क्योंकि इजीली begonia की कटिंग लग जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अच्छे से मट्टी रेडी कर लेंगे। अगर पुरानी मट्टी ले रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी वेस्ट कंपोस्ट की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा ऐड करना है, अदरवाइज़ थोड़ी सी क्वांटिटी में भी ठीक से ग्रो कर जाएगा। ज़्यादा फंग इसमें फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। मट्टी से फिल करेंगे अच्छे से, इसको टैप करेंगे जिससे कि एयर बबल्स सब निकल जाएं। अच्छे से फिल करना है क्योंकि मट्टी थोड़ी सी नीचे बैठ जाती है जब हम इसमें वाटर ऐड करते हैं। अब बीच में एक छोटा सा होल करेंगे, ज़्यादा डीप नहीं करना है, एक इंच डीप आप रख सकते हैं। और हल्के हाथ से इसको प्रेस करेंगे, बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्के हाथ से प्रेस करना है और सेट कर लेंगे टैप करके। देन इसमें हम थोड़ा सा वाटर वाटरिंग करेंगे जिससे कि इसको थोड़ा मॉइस्चर मिल जाए और इसको एज इट इज़ छोड़ देंगे। तो ये मेरा एक महीने बाद का रिज़ल्ट है, आप देख रहे हैं कितनी ब्यूटीफुल कटिंग ग्रो हुई है। ये मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। देखिए किस तरीके से इसमें रूट्स डेवलप हुई हैं, कितनी अच्छी रूट्स इसमें डेवलप हुई हैं और एक हेल्दी प्लांट हमारा रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप भी कटिंग्स के थ्रू अपने प्लांट्स रेडी कर सकते हैं। अब इसको ग्रो करने के लिए हम सेम पॉट में भी लगा सकते हैं, बट मैं इसके लिए मिट्टी का गमला प्रेफर करती हूँ और मैं हमेशा अपने मोस्टली प्लांट्स को मिट्टी के गमले में ही लगाती हूँ। इसके लिए पॉटिंग मिक्स मैंने सेम लिया है, बस मैंने इसमें थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट और ऐड किया है। मुट्ठी दो मुट्ठी आप और ऐड कर सकते हैं और इसको इसमें अच्छे से प्लेस कर देंगे।
बहुत ही अच्छे से हल्के हाथ से, ज़्यादा टैप नहीं करना है, ज़्यादा उसको प्रेस नहीं करना है और इसमें वाटरिंग कर देंगे जिससे कि इसको एक अच्छा सा सेट सेट हो जाए जिससे ये। और ड्रेनेज का आपको बहुत ध्यान रखना है। जो हमने इसमें पेबल्स डाले हैं, जो बजरी हमने डाली है, वो इसी पर्पज़ से डाली है जिससे कि उसमें से ड्रेनेज अच्छे से हो जाए। बस ये देखिए कुछ कटिंग्स मेरी पंद्रह से बीस दिन पहले मैंने ये ग्रो की थी और देखिए कितनी अच्छे इसमें रूट डेवलप हुई हैं। फ्रेंड्स देखिए कितनी अच्छी रूट्स हैं इसमें। और सेम गमले में मैंने इनको प्लेस कर दिया था। तो इसी तरीके से आप भी अपनी कटिंग्स से प्लांट्स multiply कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.